De Ijazat मैं चलूं।
तो दिमाग खराब हो गया, दो हजार पिस्टल, पागल हो गई हो क्या? पिस्टल क्यों निकाली मेरी अलमारी से तुमने?
ये क्या क्या हो रहा है आधी रात को यहाँ पे?
इसका दिमाग खराब हो गया है, मेरी अलमारी से पिस्टल निकाल के अपने सर पे रख रही थी।
क्या
अम्मी, अम्मी भाई को बोलो मुझे पिस्टल दे, भाई ने मुझे मारा है, भाई मुझे पिस्टल नहीं दे रहा।
क्या पिस्टल?
पागल हो गई है, लेके जाए इसको यहाँ से। अगर मेरी आंख नहीं खुलती ना, खुदकुशी कर लेती तो आप ये खड़ी हुई मातम कर रही होती।
या अल्लाह, क्या करूं मैं इस लड़की का, इसने तो परेशान करके रख दिया। आज तक कोई सुख नहीं दिया तूने मुझे।
अम्मी मत मारे उसको, उसकी ज़हनी हालत ठीक नहीं है।
तो दिमाग खराब है तो क्या हम बर्दाश्त करते रहे? इसको किसी मेंटल हॉस्पिटल में एडमिट करवा देते।
भाई मेंटल हॉस्पिटल में जाने की जरूरत इसको नहीं आपको है।
तुम चुप करो, दिमाग खराब मत करो मेरा रात को। लेके जाए इसको यहाँ से और इसका सामान तैयार कर लें। कल सुबह मैं इसको किसी मेंटल हॉस्पिटल में जाकर एडमिट करवाता हूँ।
बेटा तू सुकून से सो। मैं
आप लेके जाए इसको यहाँ से।
मैं नहीं जाऊंगी, भाई जाएगा हॉस्पिटल।
चल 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 बच्चा, चल मेरा बेटा, चल मेरा बेटा, चल चल मेरा बेटा, चल मेरा बेटा।
मैं तो नहीं जाऊंगी, भाई हॉस्पिटल जाएगा।
हमारे साथ ये सब कुछ क्यों हो रहा है अम्मा?
बेटा, कुदरत हमारा इम्तिहान ले रही है, घबराओ नहीं, बस सब्र से काम लो।
कितना इम्तिहान लेना है कुदरत ने और अम्मा, और बर्दाश्त नहीं होता मुझसे। अम्मा मेरी बस हो गई, मेरी बस हो गई है।
नहीं बेटा, रोते नहीं है। तुम तो मेरी बहादुर बच्ची हो, तुम तो मुझे दिलासा देती होती थी।
मुझे नहीं लगता कि मैं बच पाऊंगी।
नाना बेटा ऐसा नहीं कहते, वरना मैं रो दूंगी। मुझे कौन चुप कराएगा? मुझे दिलासा देने वाला तो दुनिया से जा चुका है।
मुझे अगर कुछ हो गया अम्मा, मेरे बच्चे का ख्याल रख लेंगे।
नाना खबरदार, अब रोने वाली बात मत करना।
मैंने कह दिया शावेज़ से, कुछ भी हो जाए हमारा बच्चा अम्मा के पास ही रहेगा। आंटी पे मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं है, वो जितनी नफरत मुझसे करती है वो कुछ भी कर सकती है। पता है मुझे ना, मैं अगर मर गई तो आप रख लेंगी ख्याल उसका।
नाना बेटा खबरदार, मरने वाली बात अब नहीं करना। शावेज इतना ख्याल रखता है तुम्हारा, बेड से हिलने नहीं देता। मेरी बच्ची को कुछ नहीं होगा।
मुझे आपकी जरूरत है ना अम्मा इस वक्त। दो चार दिन ही रुक जाए मेरे पास, मेरा दिल बहुत घबराता है।
बेटा मैं यहाँ कैसे रह सकती हूँ? जोहा और छोटी दोनों घर पर अकेली हैं।
सोहा किधर होती है?
वो मेरा मतलब है कि वो जोहा और सोहा दोनों घर पर अकेली हैं। शायान तो सुबह दफ्तर जाता है और रात को आता है, तो जवान लड़कियों को घर कैसे अकेला छोड़ सकती हूँ?
आपसे बदतमीजी तो नहीं करती है वो? और इसके पागलपन का क्या हाल है? कोई दोबारा दौरे तो नहीं पड़े उसे?
सोहा बिल्कुल ठीक है, वो आना चाह रही थी साथ, बस जोहा की वजह से साथ नहीं आ सकी। तो हाँ बेटा, तुम बस अपना ख्याल रखो, सब फिक्र छोड़ दो, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
ये क़य्यूम साहब को बुलवाइए।
सर वो तो आज ऑफिस नहीं आए।
क्या ऑफिस नहीं आए?
सर क़य्यूम साहब तो दो दिन से ऑफिस नहीं आ रहे और उनके दोनों नंबर्स भी ऑफ जा रहे हैं। हमने उनके घर फ़ोन किया है, मालूम हुआ है कि वो शहर छोड़ के चले गए हैं और अभी उनका ये रेजिग्नेशन वसूल हुआ है।
ठीक है, आप जाइए। इस मसले के पीछे कहीं सलमा का हाथ तो नहीं है? नहीं नहीं, लेकिन ऐसा क्यों करेगी ये? वैसे इस औरत से कुछ बईद नहीं है, करने को कुछ भी कर सकती है ये।
मैं जानती हूँ तुम पागल नहीं हो, हमें तंग करने के लिए ये सब कर रही हो। यहाँ देखो मेरी तरफ, मुझे बताओ सोहा, बताओ मुझे, तुमने अपनी जान लेने की कोशिश क्यों की?
मैं तो खुद को मार दूंगी, मैं खुद को मार दूंगी। मेरे से कोई प्यार नहीं करता, सारे मेरे से नफरत करते हैं, सारे। मुझे मर जाना चाहिए, मुझे जिंदा नहीं रहना चाहिए।
कोई तुमसे नफरत नहीं करता, सब तुमसे कितना प्यार करते हैं, तुम सोच भी नहीं सकती। सोहा प्लीज आइंदा मरने के बारे में सोचना भी मत, और, और अब ये पागलपन खत्म करो। देखो सोहा अभी बहुत दुखी है, उन्हें और दुख मत दो। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ सोहा, उन्हें और दुख मत दो, मत करो ये सब।
मैं तो बहुत तंग करती हूँ ना अम्मी को, बहुत तंग करती हूँ अम्मी को, इसीलिए तो मुझे मर जाना चाहिए, मुझे तो जिंदा नहीं रहना चाहिए। अम्मी बहुत तंग है मेरे से, अम्मी मुझे पागल कहती है, अम्मी कहती है मैं पागल हो गई हूँ।
सोहा क्योंकि पागलों वाली बातें करती हूँ उनके आगे, तुम तंग करती हूँ उन्हें, इसलिए पागल कहती है।
मैं जब मर जाऊंगी ना, मैं जब मर जाऊंगी तो सबको सुकून आ जाएगा। सारे मेरे से बहुत नाराज है, मेरे से कोई प्यार नहीं करता।
चुप, खबरदार जो आइंदा मरने की बात की। जानती है क्या मौत के बारे में तुम? तुम्हें जिंदगी की अहमियत का अंदाजा नहीं है। मुझे देखो, मौत से जंग लड़ रही हूँ मैं। मुझसे पूछो जिंदगी की अहमियत। सोहा, तुम जानती हो ना मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। छोटी बहन हूँ मैं तुम्हारी, मुझे खुश रखो ना प्लीज सोहा, ऐसे तंग मत करो सबको। वादा करो मुझसे, मुझे खुश रखोगी, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है सोहा।
सोहा खुश रहेगी और सोहा ना, सोहा को भी खुश रखेगी, है ना? अब सारे खुश रहेंगे, सारे खुश रहेंगे, सारे सारे खुश रहेंगे। सोहा भी, सोहा भी, अम्मी भी, सारे खुश रहेंगे।
सोहा प्लीज नहीं करो ऐसे, बस कर दो।
डैड, आप क्यों मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़ के चले गए?
अम्मी एक घर है, कोई पागल खाना नहीं है जो यहाँ रोज रोज इस किस्म के तमाशे हों। और आपको क्या लगता है उसने जिस किस्म की हरकत की, क्या वो दोबारा ऐसी हरकत नहीं कर सकती?
बेटा हम सब यहाँ उसका ख्याल रखते हैं, हॉस्पिटल में कौन रखेगा उसका ख्याल?
अम्मी आप मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए, वहाँ उसका ज़्यादा अच्छी तरीके से ख्याल रखेंगे वो लोग, और उसका इलाज भी चलता रहेगा, और उम्मीद है कि कुछ दिनों में ठीक होके वो घर वापस आ जाए।
मेरा दिल नहीं मानता उसे पागल खाने भिजवाने को।
अम्मी वो पागल खाना थोड़ी, एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ वो लोग अपने पेशेंट का बहुत ख्याल रखते हैं।
कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं।
मुझे तो लगता है अगर कुछ अरसे आप उसके साथ रहीं तो आप भी पागल हो जाएंगी, इसलिए मेरी बात माने, उसका सामान पैक कर दे, मैं सुबह ही उसको वहाँ एडमिट करके आ जाता हूँ।
अभी छोड़ के नहीं जाए प्लीज।
मेरी जरूरत, तुम्हें कभी भी मेरी जरूरत नहीं थी।
De Ijazat मैं चलूं, De Ijazat मैं चलूं।
अम्मी मत करे इस तरह, क्यों भेज रही है उसे पागल खाने? मत करे अम्मी, क्यों अपनी बेटी को खुद अपने हाथों से जहन्नुम में झोंक रही है? कौन माँ ऐसे करती है?
तुम क्या समझ रही हो? मैं शौक से भेज रही हूँ इसे, कलेजे पर पत्थर रख कर भेज रही हूँ, जहन्नम में नहीं झोंक रही। इसका इलाज होगा वहां, बिल्कुल ठीक होकर घर आ जाएगी ये।
पागल खाने में पागलों के साथ रह के ठीक होगी क्या? अम्मी अपनी गुनाहों की सजा भुगत चुकी है, प्लीज बख्श दे इसे आप सब लोग।
चल, चल मेरी बच्ची।
नहीं अम्मी नहीं, अम्मी नहीं, प्लीज अम्मी नहीं, प्लीज अम्मी, अम्मी मत भेजिए इसे, अम्मी प्लीज, अम्मी, अम्मी तो
बेटा मैं जानता हूं तुम इस वक्त बहुत परेशान हो, लेकिन इस तरह अपसेट होने से तो काम नहीं चलेगा ना। हमें इस मामले का कोई हल तलाश करना है।
क्या इंक्वायरी करेंगे अब डैड? सारे सबूत तो दे चुका है हॉस्पिटल, अब और क्या सबूत मांगे?
दुआ क्या कहती है?
वो तो कहती है उसको डॉक्टर का फोन कभी नहीं आया था और ना ही हॉस्पिटल ने उसे कोई रिपोर्ट्स दी थी। मैं क्या कहूँ उसे?
अच्छा खैर छोड़ो इस बात को, लेकिन इस प्रॉब्लम का कोई हल ढूंढते हैं।
इस प्रॉब्लम का तो हल समझ में नहीं आता, लेकिन बहरहाल हमें दुआ को टेंशन से दूर रखना है। लेकिन उसके घर की इतनी प्रॉब्लम्स हैं कि।
बेटा तुम ऐसा करो कि दुआ के अपने घर जाने पर पाबंदी आयद कर दो। हाँ उसकी माँ अलबत्ता यहाँ आ सकती है, लेकिन उनसे भी कहो कि वो अपनी परेशानियों का जिक्र ना करें दुआ के साथ। इस वक्त उसे हर किस्म की टेंशन से दूर होना चाहिए, वरना बच्चे के साथ माँ की जान को भी खतरा हो सकता है।
ठीक कह रहे हैं। Thanks dad.
ठीक है।
सब तुमसे कितना प्यार करते हैं तुम सोच भी नहीं सकती। देखो सुहा अभी बहुत दुखी है, उन्हें और दुख मत दो। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ सुहा, उन्हें और दुख मत दो।
मेरी आ, रात की फ्लाइट है, मैं चाइना जा रहा हूँ।
शाहवेज़,
हाथ मत लगाओ मुझे, हाथ मत लगाओ। मैं तुम्हारी सूरत भी नहीं देखना चाहता।
एक दफा मेरी बात सुन लें प्लीज।
नहीं सुननी तुम्हारी कोई बात। कातिल हो तुम, मेरे बच्चे की, मेरी खुशियों की, मेरी सारी जिंदगी तबाह करके रख दी है तुमने।
मैंने कुछ भी नहीं किया, मैं कैसे यकीन दिलाऊं आपको?
प्लीज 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 अब कोई नई स्टोरी ना सुना देना कि मुझे किसी तरह यकीन आ जाए।
आपने डॉक्टर की पूरी बात सुनी भी थी? सिर्फ बच्चे की जान को खतरा नहीं है, मेरी जान को भी खतरा है। शाहवेज़, मैं क्यों करूंगी ये सब कुछ?
तुमने जानबूझ के वो रिपोर्ट्स मुझसे छुपाई।
जानबूझ के नहीं छुपाया मैंने।
दुआ, मुझे डॉक्टर ने सारे सबूत खुद दिखाए थे। तुम कैसे कह सकती हो कि तुम्हें नहीं पता?
आपको इस वक्त समझ में नहीं आ रही है और शायद मैं आपको समझा भी नहीं पाऊंगी, पर शाहवेज़, इस वक्त मुझे आपकी सबसे ज्यादा जरूरत, बहुत जरूरत है आपकी। अभी छोड़ के नहीं जाए प्लीज।
मेरी जरूरत, तुम्हें कभी भी मेरी जरूरत नहीं थी। क्या साबित करना चाहती हो कि अब भी तुम्हें मुझसे मोहब्बत है?
अभी मोहब्बत का क्या मतलब है? मुझे आपसे हमेशा मोहब्बत थी और आगे भी हमेशा रहेगी। ठीक है, हमारे बीच में इख्तलाफात बहुत थे, मियाँ बीवी में होते हैं झगड़े, इसका ये मतलब तो नहीं है कि मोहब्बत खत्म हो गई है।
मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ और आप बहुत अच्छे इंसान हैं। आपने इस रिलेशनशिप को सब कुछ देने की कोशिश की, बहुत अच्छा शौहर बनने की कोशिश की है। प्रॉब्लम मेरे में थी, मैं एक अच्छी बीवी बन ही नहीं सकी, आपको वो सब कुछ दे ही नहीं सकी जो आपका हक था। लेकिन मैं अब करूंगी, प्लीज मुझे एक मौका दे दें। I'm sorry.
Sorry, I'm sorry.
Please.
Just leave me.
Please, please. मुझे आपसे माफी मांगनी है। शायद इसके बाद मुझे कभी मौका भी नहीं मिलेगा, शायद मैं बचूं भी नहीं आपसे माफी मांगने के लिए। मैं मरने से पहले ये रिग्रेट नहीं रखना चाहती कि आप मुझसे नाराज थे। और अगर आप मुझे माफ नहीं करेंगे ना तो मैं मैं इसे इस दुनिया से भी नहीं जाना चाहती। I'm sorry. Please forgive me, please.
De Ijazat मैं चलूं, De Ijazat मैं चलूं।
प्यार सजा है, प्यार जज़ा है, जान गई। प्यार दुआ है, प्यार खुदा है, मान गई। मेरी सोम सलात दरूद नमाज है, ये किस लिए जान गई। दर्द से रिश्ता जोड़ के, तुझसे हर रिश्ता तोड़ के, De Ijazat मैं चलूं, मैं चलूं, मैं चलूं।
बेगम साहिबा,
हम्म
फ्रूट खा लें, इसके बाद आपका दवाई का टाइम हो जाएगा।
रख दो यहाँ पे यार साइड। साफरा,
जी।
मेरा दिल घबरा रहा है यार, मुझे प्लीज थोड़ी देर के लिए बाहर ले जाओ।
साहब ने आपको बाहर जाने से मना किया है। उन्होंने कहा है कि आपको कंप्लीट बेड रेस्ट चाहिए।
कर लिया है मैंने बेड रेस्ट। मैं मैं माँ से एक ही कमरे में बंद रह रह के मुझे अपना आप कैदियों जैसा लगने लग गया। मुझे नहीं पता, मुझे बाहर जाना है। व्हील चेयर पे बिठा के ले जाओ ना।
अच्छा ठीक है, मैं बेगम साहिबा से पूछ कर आती हूँ।
अम्मी ने भी चक्कर नहीं लगाया इतने दिन से, पता नहीं माँ कैसे होंगे सब।
सोहा की तकलीफ तो मज़ीद बढ़ गई है अम्मी। अब तो डॉक्टर्स ने भी मना कर दिया कि उसको हॉस्पिटल ना लेकर आए।
बहुत तकलीफ में है वो, बहुत तकलीफ। नहीं देखी जाती मुझसे उसकी तकलीफ। या अल्लाह उस पर रहम कर, अब तू ही रहम करने वाला है।
अम्मी आप संभालें अपने आप को।
क्या संभालूं, क्या संभालूं खुद को मैं, नहीं देखी जाती मुझसे उसकी तकलीफ। ए अल्लाह मेरी बच्ची को बचा ले, ए अल्लाह मेरी बच्ची को बचा ले। क्या करूं मैं, क्या करूं? उधर दुआ ठीक नहीं है, यहाँ सोहा। या अल्लाह मेरी मदद कर, या अल्लाह तू ही मददगार है, मेरी मदद कर या अल्लाह मेरी मदद कर।
दुआ कैसी तबीयत है?
आप लोग प्लीज मेरे घर वालों को यहाँ पे बुला सकते हैं? इतना अरसा हो गया आंटी, मैं उनसे मिली भी नहीं हूँ, उनको देखा भी नहीं है, मेरा दिल घबरा रहा है। और अगर ये नहीं कर सकते तो कम से कम मेरा फ़ोन तो वापस कर दें, मैं बात तो कर लूँ उनसे।
देखो, शावेज ने तुम्हें फोन देने से मना किया हुआ है, तुम्हें इस वक्त सिर्फ आराम की जरूरत है।
देखो बेटा, हम तुम्हारे दुश्मन नहीं हैं। हम जो कर रहे हैं तुम्हारी बेहतरी के लिए कर रहे हैं। हमें सिर्फ तुम्हारी सेहत की फिक्र है।
आप लोगों को मेरी सेहत की नहीं, अपने इस बच्चे की फिक्र है जो इस दुनिया में आने वाला है, जिसकी वजह से कैद करके रखा हुआ है मुझे।
सलमा, तुम ऐसे करो कि इसका फ़ोन इसे वापस कर दो ताकि ये राब्ता कर सके।
लेकिन हसन, शावेज ने मना किया हुआ है।
मुझे पता है उसने मना किया हुआ है, लेकिन इस तरह तो इसकी हालत और ख़राब हो जाएगी।
देखें, अगर कुछ हुआ ना तो आप रिस्पॉन्सिबल होंगे, मैं नहीं।
बेहतर होगा कि आप अपनी खुद सर बेटी को हमेशा हमेशा के लिए अपने साथ ले जाएं। मैं उसका सारा सामान कल आपके घर भिजवा दूंगी। मेरे बेटे को ऐसी नाफरमान बीवी की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है। जो रहती तो उसके साथ हो, लेकिन उसका दिल हमेशा अपने मैके वालों के साथ हो।
De Ijazat मैं चलूं, De Ijazat मैं चलूं।
बेगम साहिबा, ये बड़ी बेगम ने आपके लिए मोबाइल भिजवाया।
देखो, मामूली सा काम है और इसके लिए पैसे मैं तुम्हें अलग से दे रही हूँ। जैसे ही काम होगा पैसे तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएंगे। और हाँ, अपनी बहू का नंबर मैंने तुम्हें टेक्स्ट कर दिया है, ओके?
इसमें डिवोर्स पेपर्स हैं और उसके साथ वो कॉन्ट्रैक्ट भी है जिस पे तुमने साइन किया था, याद है ना?
देखो, तुम्हारी सेहत इजाजत नहीं देती कि हम तुम्हें वहां लेकर जाएं। इस वक्त तुम्हें बहुत एहतियात की जरूरत है।
आप ठीक कह रही हैं, पर आंटी मैं मैं चाह रही थी कि एक दफ़ा सिर्फ उसको जाके मिल लूँ। I promise मैं अपना ध्यान रखूंगी, रोऊंगी भी नहीं, लेकिन मैं उसको देख लूंगी ना एक दफ़ा तो मुझे तसल्ली हो जाएगी।
शावेज ने इसीलिए तुम्हें फोन देने से मना किया था कि तुम फिर मैके के मसाइल की वजह से परेशान होना शुरू हो जाओगी।
इसमें हर्ज क्या है आंटी, अगर एक दफ़ा मैं, एक मिनट। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी दुआ बात कर रही हूँ, आप कौन?
आपके लिए एक बुरी खबर है, आपकी बहन जोहा का इंतकाल हो गया है।
क्या?
आ, क्या हुआ है दुआ? किसका फोन है? बताओ ना दुआ, क्या कह रहे हैं वो लोग?
खुश है आप? खुश है आप? अब जो आप चाहती थी वो हो चुका है ना।
क्या कह रही हो तुम? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा।
आप चाहती थी कि मेरी जिंदगी में जितनी खुशी है वो सब छीन ले आप मुझसे, एक एक खुशी छीन ले, वो चलो आपने छीन ली, वो आपने कर लिया जो आप करना चाहती थी। खुश है आप? आप मर गई है बहन मेरी, मर गई है। जिसको मरने से पहले एक दफा मैं देखना चाहती थी ना, वो मर चुकी है।
बेटा दुआ, बात सुनो, तुम्हारी बहन जिंदा है बेटा। झूठी इत्तला दी है तुम्हें किसी ने। मेरी बात हुई तुम्हारे घर पे।
आप लोग क्यों इतने सेल्फिश हैं, इतने खुदगर्ज क्यों हैं आप लोग? आप लोगों को अभी सिर्फ इस बच्चे की परवाह जो दुनिया में आया भी नहीं है, वह मेरी बहन मर गई है। क्या मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं, लेकिन आप लोग।
बात तो सुनो,
दुआ बात तो सुनना हसन, रोके ना।
क्या बेटा, ये तुम क्या कह रहे हो? अल्लाह का शुक्र है ज़ोहा ठीक है, वो जिंदा है। ये किसने झूठी खबर दी है तुम्हें?
आंटी, मुझे अभी डैड का फोन आया था। दरअसल मैं मुल्क से बाहर हूँ। डैड बता रहे थे कि दुआ को किसी का फोन आया और उसने ये खबर सुनाई है।
बेटा तुम फिक्र ना करो, मैं अभी वहां पहुंचती हूँ। कुछ नहीं होगा उसको, तुम मत घबराओ।
चलें ठीक है, खुदा हाफिज़।
अल्लाह हाफिज। शायान, शायान बेटा।
शावेज की कॉल आ रही है, क्या करूं?
इसका फोन ना उठाओ। अगर उसे पता चल गया दुआ की तबीयत के बारे में तो सबको छोड़ छाड़ के यहां पहुंच जाएगा।
बार बार कॉल कर रहा है, what should I do?
Ignore करो।
सलमा बहन, क्या हुआ मेरी बच्ची को? ये सब कैसे हो गया?
वही हुआ ना जिसका डर था, इसीलिए हम आपको बार बार मना करते थे कि उससे ज्यादा राब्ता ना रखें, लेकिन आप लोग भी उसके सामने रोना धोना करने से बाज नहीं आए। आप तो जान लेकर रहेंगे, उसकी भी और उसके बच्चे की भी।
हमने तो उससे कोई राब्ता नहीं किया।
क्यों? आपके यहां से किसी ने कॉल करके जोहा की मौत की इत्तला नहीं दी?
नहीं नहीं, ये खबर झूठी थी।
वही बात सुनकर तो वो पागलों की तरह दौड़ी है और उसका पैर फिसल गया है।
आ, आ, अब मेरी बच्ची कैसी है? डॉक्टर क्या कहते हैं?
कोशिश ही कर सकते हैं वो, बाकी जिंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है। कोई मुआवजा ही बचा सकता है अब उसे, या फिर हम लोगों की दुआएं। अल्लाह से दुआ कीजिए माँ और बच्चा दोनों बच जाए।
मेरा बेटा दूसरी बार ये सदमा कैसे बर्दाश्त करेगा? वो तो टूट जाएगा। कितनी ख्वाहिश थी उसे बच्चे की। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि मैं उसे दुआ के बारे में कैसे बताऊं।
ऑपरेशन हो चुका है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, बच्चे का बचना मुश्किल है।
क्या? तो आप नहीं बचा पाए बच्चे को?
पेशेंट की हालत पहले ही बहुत क्रिटिकल थी और ऐसे में माँ और बच्चे दोनों का बचना बहुत मुश्किल था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आपकी बहू खतरे से बाहर है।
या अल्लाह तेरा शुक्र। कोई घबराने वाली बात तो नहीं है।
हालत खतरे से बाहर है, लेकिन अभी हमने उनको अंडर ऑब्जर्वेशन रखा है। ब्लड की कमी है, आप ब्लड का अरेंज करें।
मैं मैं अपनी बच्ची से मिल सकती?
अभी उन्हें होश नहीं आया, जैसे ही उन्हें होश आता है हम आपको इन्फॉर्म करते हैं।
मैं ब्लड का अरेंज करता हूँ।
सब कुछ आपकी वजह से हुआ है। एक नहीं दो बार मेरे बेटे ने अपनी औलाद खोई है, दुआ की जिद और मनमानी की वजह से। अब वो आपको और आपकी बेटी को हरगिज माफ नहीं करेगा। मैं और मेरे शौहर यहां से ड्यूज पे करके चले जाएंगे।
सलमा बहन, मेरी बात तो सुने।
मत कहें मुझे बहन, मेरा और मेरे बेटे का आप लोगों से कोई ताल्लुक नहीं है।
ये ये आप क्या कह रही?
बेहतर होगा कि आप अपनी खुद सर बेटी को हमेशा हमेशा के लिए अपने साथ ले जाएं। मैं उसका सारा सामान कल आपके घर भिजवा दूंगी। मेरे बेटे को ऐसी नाफरमान बीवी की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है। जो रहती तो उसके साथ हो, लेकिन उसका दिल हमेशा अपने मैके वालों के साथ हो।
हमें दुआ को इस तरह अकेले हॉस्पिटल में छोड़कर नहीं आना चाहिए था।
हसन, वो अकेली नहीं है, उसकी माँ उसके साथ है। और मैंने तो फाखरा से कह दिया है कि जब इस लड़की को होश आए तो उसे वो अपने साथ घर ले जाए। हमारे घर में ऐसी खुदसर लड़की की कोई जगह नहीं है।
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? शावेज को पता चला तो?
मैंने शावेज को फोन करके सब कुछ बता दिया है।
मैंने तुम्हें मना किया था शावेज को बताने से।
उसे बताना बहुत जरूरी था हसन, आप समझते ही नहीं है भाई, एक ना एक दिन तो उसे पता चलना ही था ना।
क्या कहा उसने फिर?
जाहिर है हसन बहुत अपसेट हुआ बच्चे का सुन के। मैंने तो शावेज को कह दिया कि मैं इस लड़की को अपने घर में एक सेकंड के लिए भी बर्दाश्त नहीं करूंगी। इतना कुछ हो जाने के बाद भी अगर वो रिश्ता कायम रखना चाहता है तो उसे अलग घर में रखे, क्योंकि मैं दुआ का वजूद अपने घर में एक सेकंड बर्दाश्त नहीं करूंगी। देखें हसन, उसने कत्ल किया है और मेरे ख्याल में तो उसने ये सब कुछ जानबूझकर किया है। बेहतर होगा कि आप अपनी खुद सर बेटी को हमेशा हमेशा के लिए अपने साथ ले जाएं। मैं उसका सारा सामान कल आपके घर भिजवा दूंगी। मेरे बेटे को ऐसी नाफरमान बीवी की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है जो रहती तो उसके साथ हो, लेकिन उसका दिल हमेशा अपने मैके वालों के साथ हो।
ज़ोहा,
दुआ, दुआ मेरी बच्ची,
माँ, ज़ोहा किधर? क्या हुआ उसे?
कुछ नहीं हुआ ज़ोहा को। तुम्हें किसी ने गलत इतला दी थी
मुझे कॉल आई थी किसी की, कोई कह रहा था कि ज़ोहा को कुछ।
बेटा, तुम्हें किसी ने फोन करके झूठी इतला दी थी। कुछ नहीं हुआ उसे। अगर तुम बोलो तो मैं फोन करके तुम्हारी बात करवाती हूँ उससे।
अब सच कह रही है ना, वो वाकई जिंदा है ना?
हाँ बेटा, तुम्हारे सर की कसम, जिंदा है वो।
तो फिर वो कौन था जिसने मुझे बोला था फोन करके कि सुहा को कुछ हो गया है? अम्मी, मैं यहाँ कैसे आई हूँ? मैं गिर गई थी ना?
हाँ बेटा, तुम गिर गई थी, लेकिन अल्लाह ने तुम्हें बचा लिया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैं जाते ही तुम्हारा सदका दूंगी।
और मेरा बच्चा वो मर गया क्या?
De Ijazat मैं चलूं।